अमेरिका की है कंपनी टारगेट और रिटेल का कारोबार करने वाली ये कंपनी है। इस कंपनी के नतीजे खराब आए थे और गाइडेंस उन्होंने कट किया है। अब अमेरिका में कारोबार करने वाली कई सारी हिंदुस्तान की ऐसी कंपनियां हैं जिनका इन कंपनियों के साथ सीधा सीधा कारोबार है। इनके बिजनेस पर असर पड़ सकता है। अगर टारगेट कल तेरह परसेंट घटा है और उसकी वजह से अमेरिकी बाजारों पर दबाव भी जो दिखा है, तो हिंदुस्तान की किन घरेलू कंपनियों पर पड़ सकता है सर? अरमान हमारे साथ हैं बताने के लिए तैयार। अरमान बताएं।
जी सर। सर अमेरिका में अगर रिटेल के अगर आंकड़े देखेंगे तो रिटेल के आंकड़े तो सही आए थे, उसके बावजूद भी टारगेट ने जो रेवेन्यू और जो इनका प्रॉफिट का है वहां पर अगर मुनाफे भी देखेंगे तो भारी गिरावट आती दिखी, वो भी 52% की बड़ी गिरावट आती हुई दिखी। उसी के साथ साथ कंपनी ने यह भी कहा है कि जो इनका Q4 का इन्होंने जो ऑपरेटिंग आय, जो आपका कामकाजी मुनाफे की अगर आप बात करेंगे, वो जो गाइडेंस देते हैं वो गाइडेंस जो पहले 5 से 6% था उसको घटाकर उन्होंने 3% कर दिया है। अब ये तो बात होगी टारगेट की, जो कि टारगेट भी जो कि एक बड़ी डिपार्टमेंटल स्टोर है, वैसे जैसे वॉलमार्ट मान लीजिए। वॉलमार्ट ने हालांकि अगर आप देखेंगे जो पिछली बार जो रिजल्ट, अभी जो रिजल्ट दिए थे, उन्होंने जो था उन्होंने गाइडेंस थोड़ा बढ़ाया था, मतलब उन्होंने वो भी गिरावट ही बोल रहे हैं। पहले जो वो गिरावट बोल रहे थे कि हमारे एडजस्टेड ऑपरेटिंग मतलब कामकाजी मुनाफे में जो गिरावट आ सकती है वो 9 से 11% के आसपास की आ सकती है, अब वो बोल रहे हैं कि वो गिरावट 6.5% से 7% के आसपास की आ सकती है। तो एक जगह वॉलमार्ट तो थोड़ा अच्छी संकेत दे रहा है, पर टारगेट अगर देखेंगे तो काफी बुरे संकेत देता हुआ जा रहा है। इसी के साथ साथ अगर आप इसको लिंक करेंगे तो दोनों कंपनियां एक चीज तो क्लियरली बोल रही है कि इन्फ्लेशन के चलते डिमांड में कमजोरी आई है। अब ये वाली बात तो वहां की हो गई। अब अपने यहाँ के डेटा अगर आप देखेंगे तो एक्सपोर्ट में पहली बार अब 2 साल में जो है अक्टूबर के महीने में आपको गिरावट आती हुई दिखी। गिरावट कितनी? 17% की गिरावट आई। वहीं जितना हम अमेरिका को जो एक्सपोर्ट करते हैं वहां पर तो 26% की गिरावट आई, और स्पेसिफिकली अगर रेडीमेड गारमेंट्स की बात की जाए तो वहां पर लगभग 21% की गिरावट आती हुई दिखी। ओवरऑल अगर देखा जाए तो आपको किन कंपनियों पर फोकस रखना है जिन पे हो सकता है कि आपको मिक्स्ड रिएक्शन या फिर थोड़ा दबाव आता हुआ दिखे, तो इंडो काउंट पर ध्यान रखिएगा, क्योंकि इनकी तो लगभग 70% जो आय है वो आप अगर बात करेंगे तो अमेरिका से आती है। Trident पर ध्यान रखिए क्योंकि ये होम टेक्सटाइल की लीडिंग एक्सपोर्टर है। उसी के साथ साथ वेल्सपन इंडिया का भी ध्यान रखिएगा क्योंकि इनके लिए टारगेट जो है की कस्टमर्स जो इनकी पूरी लिस्ट है उसमें से टारगेट भी एक मुख्य कस्टमर है। उसी के साथ साथ इनका भी एक्सपोजर जो है वहां पर काफी ज्यादा है। तो ओवरऑल इन कंपनियों पे इंपैक्ट या दबाव आपको आने वाले समय में हो सकता है दिखे।
हम्म, तो टेक्सटाइल कंपनीज पर आपको इम्पैक्ट ज़्यादा आते हुए दिख सकता है और उसमें भी वेल्सपन Trident और इंडो काउंट आपके रेडार पर रहने चाहिए। इम्पैक्ट इन काउंटर्स पर आ सकता है। वेल्सपन जरा इसके चार्ट सुमित जी से चेक करिए जाए। सुमित जी जरा देखिए वेल्सपन इंडिया अस्सी रुपए का लेवल सर।
दीपांशु, ये स्टॉक के अंदर बाइंग का पोजीशंस बनाना चाहिए और स्टॉक के अंदर पोजीशंस होल्ड करना चाहिए कुछ हफ्तों के लिए और कुछ महीनों के लिए। ये स्टॉक के अंदर कंसोलिडेशन चल रहा है और एक अच्छा खासा कंसोलिडेशन पिछले कुछ महीनों में स्टॉक में देखने को मिला है। जैसे ही स्टॉक यहाँ से 84, 85 का लेवल तोड़ेगा तो स्टॉक के अंदर मोमेंटम बनेगा और फिर आने वाले कुछ हफ्तों में और कुछ महीनों में ये स्टॉक के अंदर एक अच्छा मूव ऊपर की तरफ देखने को मिल सकता है। स्टॉक के अंदर करेक्शन तभी आएगा जब स्टॉक नीचे में 70-72 का लेवल तोड़ेगा। जब तक ये लेवल तोड़ता नहीं है तब तक पोजीशंस होल्ड करके चले और जैसे ही 84, 85 का ब्रेकआउट आता है तो इसमें फ्रेश खरीदारी के सीन बनेंगे।
ओके, तो ये है आपके लिए वेल्सपन जिस पर रखनी है आपको नज़र। Trident IndoCount जैसे काउंटर्स पर भी रखिए नज़र।